हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका 2 मार्च 2023 की SECR rail news update में। तो चलिए इस वीडियो को शुरू करते हैं। दोस्तों, पहली खबर आती है Bilaspur से, जहां 15159 और 15160 सारनाथ एक्सप्रेस अब डेली चलने वाली है। सारनाथ एक्सप्रेस छत्तीसगढ़ और बिहार को कनेक्ट करने वाली छह ट्रेनों में से एक है। सारनाथ एक्सप्रेस Durg से चलकर बिहार के छपरा तक जाती है। यह ट्रेन को दिसंबर से हफ्ते में चार दिन कर दिया गया था कोहरे की वजह से, यानी ये ट्रेन तीन महीने से हफ्ते में सिर्फ चार दिन ही चल रही है। अब ये ट्रेन हफ्ते में सातों दिन अपनी सुविधा देगी। इस ट्रेन के डेली ना चलने की वजह से गोंदिया बरौनी एक्सप्रेस, Durg नौतनवा एक्सप्रेस और साउथ बिहार एक्सप्रेस में रश काफ़ी बढ़ गया था। दोस्तों, दूसरी खबर आती है नया Raipur से, जहां रेलवे ट्रैक रेडी कर लिया गया है और नया Raipur स्टेशन अब विशाखापट्टनम लाइन से जुड़ गया है। इस रूट पे मंगलवार को ट्रेन चलाई गई और ट्रायल किया गया। मंदिर हसौद से केंद्री के बीच ये ट्रायल किया गया। रेलवे के अफसरों का अनुसार अब केवल मुख्य सुरक्षा आयुक्त से ट्रेन पर नियमित ट्रेन दौड़ाने की प्रमाण पत्र का इंतजार है। उनकी ओर से हरी झंडी मिलने के बाद ज़रूरत के हिसाब से यहाँ ट्रेनों का परिचालन शुरू किया जाएगा। नया Raipur में कुछ कुल पाँच Railway Station बनाए गए हैं। नया Raipur रेलवेज़ के बारे में एक डिटेल्ड वीडियो चैनल पर जल्द आएगा, तो उसके लिए चैनल को सब्सक्राइब करके रखें। दोस्तों, तीसरी खबर आती है Bilaspur से, जहां ट्रेन में खुलेआम दूसरे ब्रांड का पानी बिक रहा है। ये ब्रांड रेलवे से अप्रूव्ड भी नहीं है। दरअसल अधिक लाभ कमाने के चक्कर में पेंट्री कार के संचालक नियमों की धज्जियां उड़ा रहे हैं। ये खेल कई महीनों से चल रहा है। गर्मी बढ़ने के बाद भी दूसरे ब्रांड के पानी की खपत और भी ज़्यादा बढ़ गई है। इसके बाद भी रेलवेज़ के द्वारा कोई एक्शन नहीं लिया गया है। दोस्तों, चौथी खबर भी आती है Bilaspur से, जहां जोनल स्टेशन के वातानुकूलित यात्री प्रतीक्षालय की रेलवे को अब तक सुध नहीं है। यही वजह है कि चार एसी में से दो बंद पड़े हैं, वहीं दो एसी चल रहे हैं। ऐसे में प्रतीक्षालय में यात्रियों को गर्मी का सामना करना पड़ता है। दोस्तों, पांचवी खबर आती है Bilaspur से, जहां भनवार टंक खोंगसरा Railway Station के बीच योगनगरी ऋषिकेश से पुरी जाने वाली उत्कल एक्सप्रेस का पेंटो टूट गया। इस घटना के चलते ट्रेन ढाई घंटे तक खड़ी रही। बाद में डीजल इंजन से ट्रेन आगे बढ़ी। इसके बाद ओएचआई मरम्मत हुआ। इसके कारण शहडोल मेमू और कुछ मालगाड़ियों का परिचालन भी प्रभावित हुआ।
दोस्तों, छठवीं खबर आती है Bilaspur से, जहां निर्णय लिया गया है कि Kargi Road Railway Station में जल्द ही Durg Ambikapur एक्सप्रेस का हॉल्ट होगा और उसी तरह Belha और घुटकू और साथ ही खुडरी Railway Station में भी कुछ और ट्रेनों का हॉल्ट दिया जाएगा। अब वो ट्रेनें कौन सी होंगी उसके लिए आपको करना होगा थोड़ा इंतज़ार, क्योंकि इसका डेडिकेटेड वीडियो आ जाएगा शाम तक। दोस्तों, तो कुछ ऐसा था 2 मार्च 2023 का SECR Rail News Update। आपसे मिलूंगा ऐसी अनेक वीडियोस में। अभी के लिए वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। स्टे ट्यून्ड। जय हिंद, वंदे मातरम, ओम नमः शिवाय।
तो दोस्तों, अगर आप ऐसे ही रेल व्लॉग्स देखना चाहते हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और साथ ही साथ घंटी को भी बजा दें। अगर इंस्टाग्राम पे फॉलो करना चाहते हैं तो फॉलो कर सकते हैं मिस्टर एच वी सी जी, वहाँ मैं अपनी जर्नी अपडेट्स देते रहता हूँ।